आत्मिक भावनाओं की चर्चा चल रही है इसा दिशनों क्या रहा हो गई हैं? एकी बाकी रह गई हैं स्वामजी महराज हमारे सत्सरोप का वर्णन कर रही हैं हम वास्तों में क्या हैं? दे नहीं, इंद्रिया नहीं, मन नहीं, बुद्धी नहीं, प्राम नहीं हैं हम उस सच्य लंदगान प्रमात्मा के अंच हैं एयाद दिलाने के लिए ही आत्मिक भावनाओं की चर्चा चल रही है सुख की चर्चा के अंतरगत सुख के लिए आप जिसे अर्श की गई थी एक किसी वस्तु से नहीं मिलता कोई वस्तु सुखदाई या दुखदाई नहीं है मन के खेल है मन को जो प्रिय लगता है वे सुख है जो अप्रिय लगता है वे दुख है जो उसके अनुकूल है वे सुख है जो उसके प्रतिकूल है वे दुख है उधारंतिया जिनने नहीं सुना वे नेरबानी करके इस बात को समझने की कोशिश करें किसी भी वस्तु में सुख या दुख नहीं है ये मन के खेल है आजकल कंबल ओड़ा नहीं जाता थोड़े दिनों में कंबल की बहुत जरूरत लगेगा बहुत प्यारा लगेगा बहुत मीठा लगेगा बहुत सुख लगेगा कंबल तो वही है वही दुख देने वाला है वही सुख देने वाला है निरने कौन करता है मन निरने करता है जो उसको प्रिय लगता है जो उसको सुख लगता है अनुकुल लगता है वह सुख है जो उसके पति‌कूल है वे दुखका, आपने ये भी सुना था सुख हरी का अलग अलग है सुख, बच्चे का सुख खिलोनों में है तो युवक inimती नारियों का सुख सारियों में है उनको अधिक से अधिक सारियों से बीती है वृत्त का सुख पोते पोती दोत्यों में है वे उन्हें देखके परसन होते है एक साधू का सुख भोग ना भोगने में सुख है वे अपने शरीर को यातनाएं देके सुख सुबदा से दूर रखके तो सुख मैसूस करता है एक भोगी भोगों में रहता हुआ भोगों में रमता हुआ भी दुखी निसूस करता है तो सुख देवियो सचनों सबका अलग अलग है किस सुख की खुच के लिए हम यहां आई हुई हैं आप जिने सुना था वे सुख जो हमें हर जगा मिले, हर वक्त मिले, हर एक से मिले है ऐसा सुख हमें चाहिए, उसके लिए बहुत मेहनत ना करनी पड़े प्रचुर मात्रा में मिले, ऐसे सुख को ही इस शुर कहा जाता है ऐसे सुख को ही प्रपात्मा कहा जाता है तो प्रभू प्राप्ती है हमारे जीवन का उदेश उसे परमसुख कषिए, उसे परमशानती कषिए, उसे परमनंद कषिए, एकी बात है आतमसुख कषिए, उसे एकी बात है अटर्नल हैपिनिस कषिए, उसे एकी बात है पर इसकी प्राप्टी के लिए हमें ये मानुजूनी मिले हुए है आप सुईम पढ़ते हैं इस सुख की प्राप्टी के लिए बड़े होते हैं, नौकरी करते हैं, विपार करते हैं इस सुख की प्राप्टी के लिए विवाह शादी करते हैं इस सुख की प्राप्ति के लिए बच्चे पैदा करते हैं इस सुख की प्राप्ति के लिए मानो जो कुछ भी आप करते हूँ लक्ष सिर्फ यही है इस पर्मसुख की प्राप्ति इस पर्मनंद की प्राप्ति खोच के देख लीचे का एक ही लक्ष है इस जिंदरी का कि हम सुक्षी रहे हैं हमें वे पर्मसुक ए पर्मनंद में पर्मशांती ये प्राप्ट करने है इसे बीच स्वाम जी महराज ने शांत भावना प्शी ली थी तो एक श्वद और आ गया कि ये सुक्तुक्त हुआ इस शांती क्या है तो अंतर खुगा इसे पर्मसांती कहा जाता है इसे पर्मनंद कहा जाता है तो कुछ ना कुछ तो अंतर खुगा जो अलग-अलग शब्द पर योग किए हैं स्वामी जी महराज बड़े सर शब्दों में समझाते हैं कामना का शुभा अरंब हुआ शुभा अरंब कह रहा हूँ किसी कामना का शुभा अरंब नहीं होता कामना का अरंब हुआ तो उसकी पूर्टी तक वैसे ही कामना का अरंब होना ही बेचैनी कामना अर्था चाह आपने देखा ना चाह में अख लगी हुई है साथ जहां चाह होगी वहां अख होके रहे मान वहां बेचैनी वहां दुख होके रहेगा किसी भी प्रकार की ये कामना है तो कामना शुरू हुई पूरती तक जो बेचैनी रहती है उसे दुख कहा जाता है बड़े सरल शब्दों में समझने के हम सब पोशिश करते हैं ताकि जो मुख्य बाते हैं वह याद रहें हमें कोई प्रिक्षा नहीं देनी हमें कोई ज्यानी ध्यानी नहीं बनना है हमें तो जो सार है वेच हमें जानना है तो दुख क्या हुआ, कामना की शुरुवात हुई, दुख की भी शुरुवात हो गए, जब तक उस कामना की पूर्ती नहीं होती, मन व्यधित रहता है, बेचैन रहता है, संतमा हत्मा उस बेचैनी को दुख कहते है, कामना की पूर्ती हो गए, बेचैनी खत्म होई, बेचैन हो गया देवियो सुचनो कामना की निवृत्ति हो गई खत्म मत सुचो कि कामना की निवृत्ति बहुत कठन काम है मैं प्रश्य पूछता हूँ यदि कामना की निवृत्ति कठन काम है अती कठन काम है तो कामना की पूर्ति क्या असान काम है कौन कामना की पूर्ति कर पाता है क कोई है माई कालाल जो अपनी हर कामना की पूरती करपा है, नहीं, जब तक उसकी कामना नहीं होती, जब तक उसकी इच्छा नहीं होती, जो हमारे भीतर विराजमान है, जब तक वैये नहीं चाहता कि इसकी कामना पूरी हो, तब तक कोई माई कलाल अपनी कामना को पूर्ण नहीं कर सकता तो कामना की निवित्थी हो गए सुख दुख का अभाव हो गया शांति जहाए ना सुख है ना दुख है इन दोनों का अभाव है ऐसी अवस्था को शांति कहा जाता है उस दिन आपकी से अर्ज की थे जैसे एक स्रूबर है